नमस्कार, वन इंडिया हिंदी में आपका स्वागत है। Philip Hughes एक ऐसा नाम जिसे खेल जगत कभी भूल नहीं पाएगा। ऑस्ट्रेलिया का वो उभरता सितारा जिसकी रनों की रफ्तार को एक बाउंसर ने हमेशा के लिए रोक दिया। आज ही के दिन यानी 27 नवंबर 2014 को Philip Hughes ने इस दुनिया को हमेशा के लिए अलविदा कह दिया था और अपने पीछे छोड़ गए वो दर्दनाक यादें। आइए एक नजर डालते हैं Philip Hughes की जिंदगी से जुड़े कुछ अनकहे किस्सों पर। साथ ही जिक्र करेंगे उस हादसे के बारे में जिसने खेल प्रेमियों की आत्मा को झकझोर कर रख दिया। Philip Hughes का जन्म 30 नवंबर 1988 को न्यू साउथ वेल्स में हुआ था। उनके पिता ग्रेग ह्यूज केले की खेती करते थे। मां इटालियन थी। ह्यूज की जिंदगी थोड़ी गरीबी में गुजरी थी। Philip Hughes australia के उभरते सितारे थे। ह्यूज ने अपने फर्स्ट क्लास करियर में 26 शतकों के साथ ही 9000 से ज्यादा रन बनाए थे। ह्यूज ने 25 वनडे मैचों में 2 शतक की मदद से 826 रन, जबकि 26 टेस्ट मैचों में लगभग 1500 रन बनाए। साल 2008 के अंडर 19 क्रिकेट वर्ल्ड कप में Philip Hughes ऑस्ट्रेलियाई टीम का अहम हिस्सा थे। ये वही वर्ल्ड कप था जिसमें विराट कोहली ने भारत को खिताब दिलाया था। Philip Hughes ने साउथ अफ्रीका के खिलाफ अपने दूसरे टेस्ट मैच की दोनों पारियों में शतक ठोककर इतिहास रच दिया था। ऐसा करने वाले वो कम उम्र के बल्लेबाज भी बने। शेफील्ड शील्ड के एक मैच में ह्यूज जब साउथ ऑस्ट्रेलिया की ओर से खेलते हुए 63 रन पर बैटिंग कर रहे थे, तभी न्यू साउथ वेल्स के तेज गेंदबाज Sean Abbott की एक खतरनाक बाउंसर उनके हेलमेट में लगी। गेंद लगते ही ह्यूज पिच पर ही अचेत अवस्था में गिर पड़े। इसके बाद ह्यूज को तुरंत सिडनी के सेंट विंसेंट अस्पताल में लाया गया। चोट लगने की वजह से ह्यूज कोमा में चले गए, जहां कुछ दिनों बाद उनकी मौत हो गई। Philip Hughes australia के पूर्व कप्तान माइकल क्लार्क और डेविड वार्नर के सबसे करीबी दोस्तों में से एक थे। उनकी मौत के बाद दोनों कई दिनों तक सदमे में डूबे रहे। आपको बता दें, Philip Hughes की मौत का दुख माइकल क्लार्क को इतना हुआ कि उन्होंने हमेशा के लिए क्रिकेट को छोड़ने का फैसला किया। इस खबर में फिलहाल इतना ही। तमाम अपडेट्स के लिए बने रहिए वन इंडिया के साथ।